भाई सभी किसान भाइयों का वीडियो में स्वागत है। और आज हम आपको जो गन्ना है, पेडी गन्ना, उसमें जो है टोप बोरर आ चुका है। और भाई कुछ किसान भाइयों को उसके लक्षण नहीं पता, कुछ को पता कुछ को नहीं पता। तो हम पता करेंगे कि इनके लक्षण क्या है। भाई पहले हमें पता चला कि हमारे में बीमारी आ, फिर उसके बाद ही तो इलाज संभव होगा। जी हमें बीमारी का ही नहीं पता तो इलाज क्या करेंगे हम। तो पहले हम देखेंगे भाई इसके लक्षण क्या है, फिर भाई पूछेंगे इस बीमारी का इलाज क्या है पक्का। तो आपको दिखाते हैं भाई, फील्ड में ही है हम, और दिखाते हैं भाई क्या लक्षण है। तो भाई सीएम भाई हम अब
नमस्कार जी सभी किसान भाइयों को।
नमस्कार भाई।
मोहित भाई, सबसे पहला लक्षण तो क्या है, तितली। एक वाइट कलर की जो तितली है वह थोड़े दिन पहले, करीबन आज से पंद्रह दिन पहले, सभी के मुंडे में, बोरू में बहुत बुरी तरीके से उड़ रही थी, जैसा छत्ते के छत्ते।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
और वो तितली क्या है, मेरे पास उसकी वीडियो भी है, मैं आपको दूंगा, आप इस, इसमें लगा दियो जिससे किसान को जानकारी भी मिले।
वॉइस में लगा दूंगा बीच में। हाँ।
वो एक अंडा देती है रात के समय, और रात के समय जिस टाइम वो अंडा देती है, वो अंडा देकर उड़ जाती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और फिर उसमें से एक सुंडी निकलती है पानी जैसे रंग की, वाइट से पन की, और
हाँ।
अंडे देती है तितली, अंडा दे दिया, देख दिख गया, ये अंडा देती है तितली। वीडियो बना, बोलते रहो, नहीं ये अंडा दे रही है तितली, अंडा देती है तितली रात को।
उड़ाओ उसको।
अब तितली पकड़ते हैं, अब देखो ये अंडा दे दिया तितली ने, ये तितली है और ये अंडा दे दिया।
वो छोटी होती है और धीरे धीरे बढ़ती रहे। और इसकी फिर मुख्य पहचान क्या दिखती है, एक तो
दो तीन लक्षण है इसके।
ये देखो, ये चीज आप दिखाओ, ऐसा पत्ती में छेक हो जाते हैं भाई, ये टॉप बोरर का मुख्य लक्षण है।
हम्म। हम्म। अच्छा, पत्ती में छेक। एक तो यो, अरे एक यो ऊपरली गोब सूख जाती है ऊपर की।
और गोब सूख जाती है। और मिलती कैसे है सुंडी, ये देखो, ये पूरा पौधा है
ये भाई उखाड़ लिया।
और उखाड़ने के बाद जब हम इसे अब छिलेंगे, इसके बीच में टॉप बोरर की सुंडी मिलेगी।
ये ये देखते हैं भाई, पूरा पाड़ लेना पत्ता। ये तो ऊपर इधर ही ऊपरली साइड ही है। देखो भाई यह जिंदा और बरकरार चल रही है। ये, ये रही भाई, ये निकली भाई, ये है, ये ये सुंडी है भाई। एक और पाड़ भाई, एक और तोड़ कोई, यो ही तोड़ा, यो ही तोड़ ला।
तोड़ तोड़ ला, तोड़। दूसरा तोड़ ला, ये तोड़ ला, ये वाला तोड़ ला। तोड़ ही सब का एक कर। नीचे तो ना आएगी। भाई एक तो या लिकड़ी हर एक उसमें मिलेगी जिसमें इसके लक्षण आ रहे हैं। यो गन्ने में ना, ये पेडी गन्ने में लगभग सत्तर परसेंट का ये रोग आ चुका है। क्योंकि फिड़की आई थी लोगों ने, फिड़की की हल्की फुल्की मार दी और तो यार आ गई। और भाई या या परेशान कर रही है, इसका ज़्यादा लक्षण आया, खेत बर्बाद होता दिख रहा है किसान को।
ये देखो ये देखो भाई मोहित भाई कहाँ बैठी, बिल्कुल गोब के अंदर।
और ये देखो भाई कहाँ बैठी भाई, गोब के नीचे जाने वाली थी, वो भी नीचे गिर गई। ऊपर से तोड़ दे जरा सा ऐसा दे भाई, बिल्कुल पोरियों के बीच में है दोनों की यार जिंदा हालत है भाई, कतई बरकरार काम करी। बाहर काट दो भाई से, बाहर काटिए इसमें तो ये है जी। अच्छा हल्की फुल्की स्प्रे अगर हम इस पर मारते हैं वो इस पर काम नहीं करता। एक तो इस पर करेगा सिस्टमेटिक दवाई, इस पर काम करेगी, कॉन्टैक्ट नहीं करने की, क्योंकि वहाँ कॉन्टैक्ट वहाँ जा, जा ही नहीं पाती इतने अंदर।
भाई सबसे पहले तो देखो मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूं मोहित भाई, आप दवाई इन पत्तों पे घेर रहे और यह जो है गोब के नीचे सुंडी है, और इस पर ये एक ऐसा कीड़ा है जो पंद्रह दिन का भोजन अपने पेट में लेकर चलता है।
हाँ हाँ, या अंदर है। अच्छा हाँ,
आपकी दवाई पंद्रह से बीस दिन में स्प्रे आपने करा, हल्की पड़नी शुरू हो जा।
अच्छा
ये एकमात्र ऐसी सुंडी है टॉप बोरर की जो बीस दिन का भोजन पेट में लेकर चलेगी, बीस दिन तक भोजन भी नहीं खाने की स्प्रे के बाद।
हाँ, अच्छा हाँ
ये एक ऐसा कीड़ा है।
हाँ, तभी तो यार लंबे टाइम तक जिंदा रहा है।
और बहुत से किसान भाई क्या सोचते हैं कि स्प्रे कर दिया और चार दिन बाद आकर खेत में देख लिया क्या सुंडी तो जिंदा है।
हाँ हाँ हो रहा है।
ये भाई बीस दिन के बाद तो कम से कम मरेगी, और बीस दिन में भी अगर हल्की कहीं जिंदी पाई जाती है तो दोबारा स्प्रे करना पड़ेगा।
हाँ हाँ हाँ,
और दूसरे दवाई इसमें तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन करके दवाई मारा, सिंगल दवाई इसमें लगे।
तीन दवाई मारे मतलब।
हाँ तीन दवाई का कॉम्बिनेशन है, वो बता दूंगा मैं जोन जोन सी है उसका कॉम्बिनेशन इसमें लगे, और बीस दिन में इसमें दो स्प्रे कम से कम कर दिए जा।
हाँ, अच्छा दो जरूर मारे इसमें।
और दूसरे एक चीज़ और मैं दिखाऊँ आपको, जिस कोवे में ये टॉप बोरर आ गया, आपने देखा हो कि उसके बराबर में फुटा हो जा, जिसमें टॉप बोरर आ गया उसमें तो आएगा, बराबर में जो फुटाव चलेगा, फुटाव चलने पे
हाँ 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 हाँ, जैसे ये देखो भाई, जैसे इसमें आया आ, तो इसके बराबर फुटाओ चल जा, मतलब कोई सा भी हो आप।
अब इसमें टॉप बोरर आया तो नीचे तो फुटाव चल गया, टॉप बोरर इसमें आ गया।
हाँ
इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो छोटे कोवे फुटाव में आए हैं उनमें टॉप बोरर का असर ना हो, उसके लिए नीचे फेराडान, रिजेंट, सबसे अच्छी फटेरा, ये इसलिए डाली जाती है कि, कि जो नई जनरेशन आ रही है खेत में उसमें उसका असर दवाई का हो जा।
हाँ, अच्छा हाँ हाँ,
patera का क्या है कि तीन महीने का रिजल्ट है और तीन महीने नहीं तो ढाई महीने तो वो अपना काम करेगी।
हाँ। हाँ।
वो जो नई जर्मिनेशन हुआ है, नया फुटा हुआ है तो उसमें उसका असर नहीं आने का टॉप बोरर का।
हाँ। हाँ।
और इस पर लगातार आप दो स्प्रे करोगे तो दो स्प्रे में यह सुंडी भी खत्म हो जाएगी।
हाँ।
एकमात्र ऐसी सुंडी है जो बीस दिन का भोजन पेट में लेकर चले।
तो भाई दो स्प्रे कौन कौन से करें?
भाई तो देखो हर किसी का अपना अपना तरीका है।
हाँ। ये देखो भाई ये निकली। कौन कौन से करने हैं भाई दो स्प्रे?
इसमें मार्शल दवाई का या प्रोफेनासाइफर और इमामेक्टिन लगा के स्प्रे करें।
अच्छा। अच्छा अच्छा एक तो ये हो गया और दूसरा भाई?
मार्शल और इमामेक्टिन दोनों दवाई बढ़िया है, दोनों दवाई का स्प्रे।
हाँ। ये अच्छा दोनों का अलग अलग करता एक कोई से का कर लो इनका मतलब दो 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 स्प्रे होने चाहिए चाहे इसका कर लो चाहे उसका कर लो।
हाँ एफएमसी कंपनी की दवाई है दोनों। बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई
और नीचे भी जो है patera पैराडान या रिजेंट नीचे भी जड़ में सभी डाल दे।
हम्म, अच्छा। ये डाल दा। और भाई सभी किसानों तो भाई इसमें लेट ना करें एक तो किसान लेट करे और एक नमी बना के ज़रूर रखा।
हाँ नमी बना कर रखें।
भाई और एक किसान भाई क्या करें कि दफारे में मार दो तेज धूप में। यो भी ध्यान रखना भाई स्प्रे किस टाइम मारना और कितनी नमी हो।
हमेशा ध्यान दे, स्प्रे जो करें वो स्टिकर, सिलिकॉन बेस स्टिकर के साथ में करें और खेत में पर्याप्त नमी हो और शाम के टाइम स्प्रे करें।
हाँ। अच्छा। हाँ।
सभी इस बात पर ध्यान दें विशेषकर।
हाँ। हाँ क्या क्या करना कि दोपहर में बारह एक बजे या तीन बजे स्प्रे कर देंगे और फिर कहेंगे भाई रिज़ल्ट नहीं आ रहा भाई रिज़ल्ट कहाँ से आ जाओगा?
और बहुत से किसान भाई ये भी बहुत पूछते हैं कि दुकान पे कि शिवम भाई इंसेक्टिसाइड के साथ में कबाड़ की दवाई भी लग जाएगी क्या?
हाँ। हाँ।
बिल्कुल नहीं लगने की भाई।
ना ना उसका कोई वो नहीं है।
एक हर्बिसाइड है, एक इंसेक्टिसाइड, आप आपस में कभी मिलान नहीं कर सकते।
हाँ।
हमेशा एक ही स्प्रे करो।
हाँ।
हर्बिसाइड का आप सुबह भी मार सकते हो, करना वो भी ठंड में ही है।
हाँ। अलग अलग मारना पड़ेगा मार लो चाहे कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, और सबसे बढ़िया तो यही है कि शाम के टाइम स्प्रे करो, शाम के टाइम और पर्याप्त नमी हो।
हाँ शाम के टाइम। हाँ भाई नीचे थोड़ा सा नमी हो जैसे इसमें पानी दे रखा है या पानी दे दें एकदम से।
इंदो अब दूसरा मैं आपको बता रहा, इसमें जो ये टॉप बोरर आ गया, अब इसकी बराबर में
हाँ। हाँ।
फुटाव होगा। ये देखो फुटाव चल भी रहा, ये इसमें फुटाव चल गया।
फुटाव चल जाए एकदम। अच्छा थोड़ा सा दिमाग में नू रहा कि बहुत तगड़ा नुकसान हो गया कि भाई यो क्या हो ज़्यादातर यो जो टोप बड़ा हुआ है ना मैंने देखा है यो यो मदर मदर जो वो डेरी वो होगा ना जो पोगा होगा जो सबसे पहला पोगा होगा ज़्यादातर उसमें वो है।
नुकसान कुछ नहीं है, ये फायदेमंद भी है एक जगह से, ये उसी में होगा। और नई जनरेशन के जो पौधे होंगे उनमें हम ऐसी दवाइयों का प्रयोग करेंगे ताकि उनमें ये चीज़ ना आ पावे, तो उससे जर्मिनेशन भी होगा, फुटाव भी होगा और खेत भी बढ़ा हुआ मिलेगा।
हाँ हाँ हाँ। तो भाई हम तो सभी किसान भाइयों तो यही कहेंगे।
और सभी किसान भाइयों से अनुरोध है कि भाई बहुत मेहनत कर रहा है, भाई का चैनल सभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।
हाँ हाँ भाई शेयर कर दे वीडियो को। धन्यवाद भाई।
धन्यवाद।